Hi everyone, welcome back होगे आप सभी का Shopify ड्रोप शिपिंग कोर्स में जैसा के हमारी last वीडियो में हम लोग ने सीखा था कि Facebook ads को run किस तरीके से करना है अगर आप लोग ने वो वीडियो मिस कर दिया तो don't worry नीचे description box में जो वीडियो का link मिल जाएगा अब Facebook ads अगर आप लोगों को run करना आ गए है तो ये वीडियो काफी ज्यादा आप लोगों के लिए असान हो जाएगी क्योंकि हम लोग इस वीडियो में live practically करके मैं आपको दिखाऊंगा कि आप लोगों ने अपना Shopify पर first order किस तरीके से generate करना है सब कुछ practically होने वाला है वीडियो का आप लोगों के साथ शेर करना चाहा रहा हूँ कि मैं personally किस तरीके से अपने orders को generate करता हूँ अब इतर पहला जो rule है वो आप लोगों ने winning product find करनी है अगर आप लोगों को नहीं पता कि किस तरीके से winning product find करनी है तो मैंने already वीडियो डाली हुई है उसका link भी description में मिल जाएगा लाद में से जाके check out कर लेना है अब मान की चलते हैं हम लोगों ने winning product find कर लिया है पहले नमबर पे अब इतर अगर आप लोगों मेरे store पे आएं तो इतर मैंने एक product find करके रखी हुई है G&N Ultra Pro Smart Watch Golden Edition के नाम से फर्द करो कि आप लोगों ने भी कोई product find कर लिया है पहला काम हम लोगों ने product find करना है वो कर लिया अब इसको मैं add चलाना चाहरा हूँ पहले आप लोगों ने mood आगे ऐसे नहीं add चलानी शुरू कर देनी आप लोगों ने पहले research करनी है कि वाकर ये product जो है trending में चल रही है इसकी demand है भी के नहीं ये बेकेगी भी के नहीं तो इसको check किस तरे कैसे करना है आप लोगों ने आना है facebook ads library में facebook ad library open करोगे इधर आप लोगों ने अपनी location सेलेक्ट करनी है मैं पाकिसान select कर रहा हूँ ad category में आके all पे कर लेना है आप लोगों ने और इधर keyword search करना है अपनी ad से related तो मेरी जो product है genin ultra pro smart watch मैंने इधर search किया है keyword लिखके तो इधर आप लोगों देखें कि already ad चल रही है और इसकी अगर मैं आपको ad open करके दिखाऊं तो ये 9 September 2023 की ad ये बंदा run कर रहा है अभी के टाइम मैं बात करूँ तो 21 तरीक है और ये 9 तरीक से already ad run हो रही है मतलब कहने का कि इस बंदे को इस ad से कुछ ना कुछ profit हो रहा है तो ये ad चला रहा है तो आप लोग ने इस तरीके से अपनी जो भी product आप लोग बेचना चाहर हो आप लोग ने facebook ad library में आके सबसे पहले research करनी है कि हाँ कि ये product बिकरी है trending में है इसकी demand है market में या नहीं अब देखो मेरी product की market में demand है तो इसके बाद next process जो होता है वो होता है ads run करना तो उससे आप लोगों को orders आएंगे अब मैं आपको live दिखाता हूँ कल हम लोग ने जो ad चलाया था यही ad था product one आप लोग ने वो वीडियो देखनी है उसके बाद आपको हर चीज clear हो जाएगी ये मैंने ad चलाया था इस ad से मुझे orders आये हैं अब इदर screen पे मैं screen shoots भी add कर दूँ है अब यह जो बंदा था यह आया मेरे store पे इसने visit किया इसको product अच्छी लगी इसने cash on delivery वाला मैंने button own किये हुआ था आप लोगों ने यह भी देख लेना है कैसे own करना है अब यह आया इदर इसने देखा कि नीचे WhatsApp मैंने link किया हुआ यह मेरे WhatsApp पे आया WhatsApp इसने contact किया है कि मैं product buy करना चाहरा हूँ क्यूंकि पाकिसान में ऐसा होता है कि लोग गबराते हैं चीज buy करने से पहले वो सोच दें कि यार हां हमारे साथ कोई scam नो जे इसलिए मैंने WhatsApp एड़ किया था ताकि कोई भी बंदा अगर interested हो तो पहले वो contact कर ले हर चीज़ डिटेल में आप से पूछ ले फिर next ही वो चीज़ परचेज करे तो इस तरी के से आप लोग ने भी अपना WhatsApp जो connect करके रखना है ताकि वो बंदा आप से purchase करने से पहले contact कर सके तो इससे एक फाइदा आपको यह होगा कि आपका जो conversion rate है वो increase हो जाएगा और आप easily जो अपने orders को generate कर पाओगे आई होगा इस वीडियो आपको काफी ज़दा पसंद आई होगी वीडियो ची लगे तो वीडियो को like last में क करके जाना चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो ताकि फ्यूटर में आपको ऐसी मज़े मज़े की वीडियो मिलते रहे हैं किसी भी किसम का question हो नीचे comment box खुला है comment box में comment करके पूछ सकते हो मेरे instagram handle भी आपको description box में मिल जागा मिलते अपनी next वीडियो में आज कितना ही अलाफ झाल प्यापईब प्यूत आपड़ कि यूट प्यूटर सब्स्क्राइब छें आपको सम।स्टाइब अपको साथ से कितना हैं कि अ जापको सम।स्क्राइब